गुजरात और हिमाचल के साथ दिल्ली एमसीडी का एग्जिट पोल आ गया है। एग्जिट पोल में जहाँ गुजरात में भाजपा की बड़ी जीत के संकेत मिल रहे हैं, वहीं हिमाचल में कांटे की टक्कर भी दिखाई देती। दिल्ली एमसीडी में आम आदमी पार्टी कब्जा कर सकती है। राजनीतिक विश्लेषण आरएसएस विचारक भुवेंद्र शर्मा कहते हैं कि भाजपा की जीत विचारधारा की जीत है।
गुजरात विधानसभा का एग्जिट पोल आ गया है, हिमाचल प्रदेश विधानसभा का एग्जिट पोल आ गया है और दिल्ली एमसीडी का भी एग्जिट पोल आ चुका है। इसके अलावा यूपी में हुए उपचुनावों का भी एग्जिट पोल आ चुका है। एग्जिट पोल ने जो दिखाया है, गुजरात में भाजपा की जीत दिखाई है। सातवीं बार गुजरात में भाजपा की सरकार बनने वाली है। हिमाचल में कांग्रेस और भाजपा के बीच टक्कर दिखाई जा रही है, लेकिन कुल एग्जिट पोल भाजपा की जीत दिखा रहे हैं। दिल्ली एमसीडी पर आम आदमी पार्टी का कब्जा बताया जा रहा है। हकीकत क्या होगी इसका पता मतगणना के बाद चलेगा। इसका फिलहाल इंतजार करना होगा। सभी अपने अपने तरीके से एग्जिट पोल के नतीजों को देख रहे हैं। आरएसएस विचारक भवेंद्र शर्मा कहते हैं, ये विचारों की जीत है।
जैसा आपने अभी बताया कि गुजरात में और हिमाचल में बीजेपी के बीच, हिमाचल में थोड़ा सा कंटेस्ट है, लेकिन मुझे लगता है कि ईश्वर चाहेगा और ऐसी घड़ी आ रही है कि हिंदुत्व का परचम फैलाने की फैर फहर रहा है। तो मेरे ख्याल से तो हम दोनों जगह और दिल्ली में भी एमसीडी के चुनाव में मुझे लग रहा है बीजेपी का।
आरएसएस विचारक भवेंद्र शर्मा का मानना है, कहीं ना कहीं लोग अब समझने लगे हैं। यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी की जीत हो रही है। लगातार भारतीय जनता पार्टी चुनावों में अपनी जीत दर्ज कर रही है।
कि थोड़ा सा समाज के अंदर एक थोड़ा सा हमारे जो समाज के अंदर एक थोड़ी सी कमी तो है ही, थोड़े से लोभ लालच इनमें है नहीं, क्योंकि थोड़ा सा अशिक्षित समाज है, उसके कारण से लोग उनको प्रलोभन देकर इस तरह की बातों में ले लेते हैं। इस प्रलोभन से हम समाज को मुक्त करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि स्वशासन और सुशासन दोनों ही हो, इस दृष्टि से हम विचार करते हैं। लेकिन फिर भी धीरे धीरे हम लोगों को प्रशिक्षित कर रहे हैं और वो प्रशिक्षित होते ही, जब वो प्रशिक्षित होते जा रहे हैं, इसीलिए बीजेपी का ग्राफ बढ़ रहा है। आप नोट कर रहे हैं।
कौन जीतेगा, कौन हारेगा, किसके सिर सजेगा ताज, कौन बनेगा गुजरात का मुख्यमंत्री, कौन बनेगा हिमाचल का मुख्यमंत्री और कौन एमसीडी पर कब्जा करेगा, इसका पता तो एग्जिट पोल से नहीं लगाया जा सकता, लेकिन परिणाम आने के बाद तस्वीर पूरी तरीके से साफ हो जाएगी। जब परिणाम आएगा तब पता चलेगा किसके सिर सजा है ताज। Rakesh Kanaujia, Sea News, Agra.